ईयरली स्कीम वालों का आपका सिलेबस आपको मालूम होगा। कनेक्शन, बोल्टेड कनेक्शन और welded connection, connections, bolted connection और वेल्डेड कनेक्शन। देखो आपकी है design of steel structures, steel structures का डिजाइन करना है। स्टील से निर्मित जितने भी आपके स्टील से निर्मित जितने भी स्ट्रक्चर्स हैं, अब उससे पहले आप स्ट्रक्चर्स क्या है, कोई भी दो से दो से ज्यादा मेंबरों को एक साथ जोड़ना, क्या कहला, वो मेंबरों को इंक्लाइन जोड़ना क्या कहलाता है, स्ट्रक्चर्स होते हैं। स्ट्रक्चर स्टील से भी बनाए जाते हैं और आरसीसी से भी बनाए जाते हैं, जिसमें यानी कि हॉरिजॉन्टल, इंक्लाइन, वर्टिकल सारे कंपोनेंट जुड़े हुए हैं, वो स्ट्रक्चर्स कहलाता है। और वो स्ट्रक्चर्स आरसीसी से बना होता है और स्टील से भी बना होता है। हम पढ़ रहे हैं स्टील, तो स्टील के स्ट्रक्चर्स में कौन-कौन से सेक्शन है जिनका यूज किया जाता है? एल सेक्शन, जिसे बोलते हैं एंगल सेक्शन, एंगल सेक्शन। एक होता है channel section, C channel section, T section, I section, rolled steel bar and plates, ये इनका क्रॉस सेक्शन मिलेगा। ये किसका? प्लेट्स का। स्टील जो हमें मार्केट में मिलता है, जो स्टील हमें मार्केट में जो सेक्शन मिलते हैं, या तो क्या मिलेंगे? एल सेक्शन, एंगल सेक्शन, जिसे क्या कहेंगे? एंगल सेक्शन। ये I S A, Indian standard angle, equal और अनइक्वल दो प्रकार के होते हैं। ये लेग और ये लेग अगर दोनों कैसी हो, इक्वल हो तो ये इक्वल एंगल कहलाते हैं, दोनों अगर अलग हो तो अनइक्वल एंगल कहलाते हैं। दूसरे होते हैं चैनल सेक्शन सी। देखो आपने कभी अगर देखा हो एंगल तो मोस्टली कॉमन हर जगह आपको देखने को मिल जाएँगे, हर जगह हम एंगल ही यूज करते हैं। मार्केट से जो चीजें आती हैं यानी कि सेक्शन मिलता है वो एंगल सेक्शन मिलता है। उसके बाद हमें स्ट्रक्चर बनाना हो, गेट बनाना हो, किसी का विंडो बनाना हो, ये सब क्या है, स्ट्रक्चर्स हैं। ये बनाएंगे तो एंगल को क्या करेंगे, वेल्ड कर कर या बोल्ट कनेक्शन से ये चीजें हम बनाएंगे, वेल्डिंग करके, और फिर ये कनेक्शन करेंगे और फिर जाके हमारा क्या बनेगा, सेक्शन बनेगा, पूरा अपना स्ट्रक्चर्स तैयार होगा। उस स्ट्रक्चर में एंगल सेक्शन हो गया, चैनल जैसे कि ट्रॉली वगैरह की आपने देखी हो जो मैन जिसे कहते हैं चेसिस होता है, गाड़ियों का चेसिस वगैरह, वो चेसिस कहता कैसा होता है, सी आकार का ही होता है channel section. I S S C, I S H C, ऐसे senior channel, JC junior channel, heavy channel, ऐसे करके आपको ये मिलेंगे। और इनके बारे में I S आठ सौ दो हजार सात में सब कुछ दिया हुआ है। I S आठ सौ दो हजार सात हम इस इंडियन स्टैंडर्ड कोड का यूज करेंगे, जो सारी चीजें हमें मिल जाएंगी। उसके अलावा T section, I section, I तो देखो आपको देखो यही मिल जाएगा, गाटर जो है I section की है कि नहीं है, I section, steel के रोल बार सरिये जो आते हैं वो, या फिर ठोस भी आते हैं, बार कैसे आते हैं, ठोस भी आते हैं, ठोस तो दोनों ही होते हैं, लेकिन वो ऐसे सर्कु, सर्कुलर के तो सेक्शन के होते ही होते हैं। क्रॉस सेक्शन कैसा होता है, कई जगह आपको रेक्टेंगल आयताकार सेक्शन भी देखने को मिल जाएगा। जैसे कवानी पट्टे हैं, कवानी बनी होती है, कैसा सेक्शन होता है उनका क्रॉस सेक्शन काट के देखोगे तो रेक्टेंगुलर मिलेगा। जो बार ये अपने सरिये हैं वो कैसे मिलेंगे, सर्कुलर मिलेंगे। इसके अलावा प्लेट्स, प्लेट भी आती हैं, इसके अलावा क्या आती हैं, प्लेट। तो इन रूप में यानी कि इन सेक्शंस में हमको स्टील उपलब्ध होती है मार्केट में। फिर हम इनको कनेक्ट करके, इनको कनेक्ट करके यानी कि जोड़कर क्या करते हैं, steel structures का डिजाइन करते हैं। इन चीजों को जोड़कर हम steel structures बनाते हैं, इनका यूज करके हम स्टील स्ट्रक्चर। अब इनको जोड़ना है तो जोड़ने का मतलब क्या है, कनेक्शन करना होगा। इनको जोड़ने के लिए कनेक्शन करेंगे, कनेक्शन मुख्यतः दो प्रकार से किए जाते हैं स्टील में। वो एक होता है बोल्ट कनेक्शन और एक होता है वेल्ड कनेक्शन। तो दो मेंबरों को, दो अवयवों को बोल्टों द्वारा जोड़ना क्या कहलाता है, बोल्ट कनेक्शन कहलाता है। और दो मेंबर को बेल्ट द्वारा जोड़ना क्या कहलाता है, वेल्ड कनेक्शन कहलाता है। तो एक आपको देखने को अपने design Of steel structures में सबसे पहले types of section used in steel structures, कौन कौन से सेक्शन होते हैं जिनका हम steel structures में यूज करते हैं। तो वे सेक्शन एल सेक्शन जिसे कहते हैं एंगल सेक्शन होता है, चैनल सेक्शन होता है, टी सेक्शन होता है, I section होता है, रोलेड स्टील बार्स होते हैं और प्लेट्स होते हैं, जिनका हम स्टील के स्ट्रक्चर्स बनाने में यूज करते हैं। उसके बाद इसको जोड़ना है। जोड़ना कैसे है, तो जोड़ना कैसे है, बोल्टेड लगाकर या वेल्ड कर कर। भाई दो स्टील के तार को जोड़ना हो, प्लेट को जोड़ना हो, एंगल को जोड़ना हो, टी सेक्शन को जोड़ना हो, आपस में जोड़ोगे तो कैसे जोड़ोगे? या तो बोल्ट लगाकर जोड़ोगे और या वेल्ड करके जोड़ोगे। यही तो तरीका है जोड़ने का। और कोई तरीका आता है क्या? रिविट और होती है जो कहां है, बोल्ट में ही कंसीडर होंगी। रिविट देखो, रिविट क्या है? तार है, रिविट नीचे ऊपर दोनों तरफ से फोर्स लगाकर, जिसको फोर्स लगाकर क्या कर दिया जाता है, ठोक दिया जाता है, वो क्या होती है, रिविट। जैसे कि संदूक वगैरह आपने देखा हो, संदूक में बोल्ट नहीं लगे होते, रिविट लगी हुई होती है। बट उसको हम इतना कंसीडर नहीं करते, उसको नेग्लेक्ट करते हैं। हम दो ही चीज पढ़ते हैं, कौन सी चीज? बोल्ट कनेक्शन और वेल्ड कनेक्शन। क्लियर है? वो अंदर की चीजें पढ़ेंगे कि बोल्ट कनेक्शन कितने प्रकार से बनाए जा सकते हैं, वेल्ड कनेक्शन कितने प्रकार से बनाए जा सकते हैं, कैसे, कितने प्रकार के होते हैं, क्या इनके फायदे होते हैं और क्या इनके नुकसान होते हैं, या एडवांटेज क्या है और डिसएडवांटेज क्या है, ये भी हम कहां पढ़ेंगे, बोल्ट कनेक्शन में और वेल्ड कनेक्शन में। फिर आपका आता है टेंशन मेंबर। कनेक्शन के बाद आपका आता है टेंशन मेंबर। टेंशन मेंबर यानी कि वे मेंबर किसी भी, आ, चाहे वो बिल्डिंग हो या स्ट्रट हो, उनमें वे मेंबर या कहें कि वे हॉरिजॉन्टल मेंबर जिनमें टेंशन फोर्स आ रहा हो, जिनमें टेंशन फोर्स आ रहा हो, उसे हम क्या कहते हैं, टेंशन मेंबर कहते हैं। अब टेंशन मेंबर का दो चीज पढ़ेंगे इसमें भी, एक तो हम पढ़ेंगे एनालिसिस, एनालिसिस, और एक हम पढ़ेंगे इसका डिजाइन। देखो एनालिसिस क्या चीज होती है, आपको कोई मेंबर दे रखा है कि I section है, मान लो ये बीम है, बीम किसमें आती है, टेंशन मेंबर में कंसीडर की जाती है। ये बीम है, ये टेंशन मेंबर है, इसको आपने यूज कर रखा है, किसी स्ट्रक्चर में लगी हुई है। अब इस बीम की साइज दे रखी है आपको कि इतने मीटर लंबाई की है और इतनी इसकी ऊंचाई है, इतनी इसकी मोटाई है और इस ग्रेड की स्टील इसमें यूज की गई है। स्टील की भी ग्रेड होती है, तो कौन सी ग्रेड की स्टील इसमें यूज की गई है, और आपसे पूछा जा रहा है कि ये कितना बल, कितना भार, कितना वजन ये वहन कर सकती है, कितने।
आपने यहाँ पे कौन सी स्टील
कौन सी? हाँ, माइल्ड स्टील का यूज करते हैं ज्यादातर। हाँ जी, तो अब हमको ये एनालिसिस और डिजाइन, एनालिसिस में क्या है, कितना वजन, कितना रेसिस्ट कर सकती है, कितने भार को ये वहन कर सकती है बिना फेल हुए, फेल होने से पहले तक वो मैक्सिमम लोड जो है वो कैलकुलेट करना है, वो आपका क्या कहलाएगा, डिजाइन कहलाएगा। और उसका उल्टा, यदि आपको डिजाइनिंग लोड दे दिया या इतना भार दे दिया कि हमें इतना भार क्या करना है, वहन करवाना है, इस भार के लिए आप बताइए कौन सा सेक्शन सूटेबल रहेगा, कितने लंबाई का लें, कौन से ग्रेड का लें। चलो ग्रेड तो दे दी होगी इस ग्रेड का है, लेकिन क्या साइज का लें, उसकी हाइट भाई, उसकी गहराई कितनी होनी चाहिए, थिकनेस कितनी होनी चाहिए, लंबाई कितनी होनी चाहिए, ये आपका क्या कहलाएगा, डिजाइन कहलाएगा। वो हम किसमें पढ़ाएँगे आपको, टेंशन मेंबर में। उसके बाद आपके सिलेबस में आता है compressive member. Compressive member same वही, इसका भी क्या करना है, एनालिसिस करना है और डिजाइन करना है। देखो एनालिसिस और डिजाइन। कंप्रेसिव मेंबर क्या चीज होती है, किसी भी आ, बिल्डिंग में या किसी फ्रेम में, कोई भी स्ट्रक्चर में, कोई भी स्ट्रक्चर में वो मेंबर जिस पर इक्वल फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लगा हो, कंप्रेसिव फोर्स, उसे हम क्या कहेंगे, कंप्रेसिव मेंबर कहेंगे। कोई भी मेंबर, ये मान लो मेंबर है, ये लगा हुआ है किसी स्ट्रक्चर में, उस पर अन सॉरी इक्वल लेकिन अपोजिट डायरेक्शन से ये क्या लगा हुआ है, फोर्स लगा हुआ है। कौन सा फोर्स है ये, कंप्रेसिव। कंप्रेसिव जो इसको क्या कर रहा हो, दबा रहा हो। कंप्रेसिव का मतलब क्या है, जो फोर्स इसको दबाने की कोशिश कर रहा हो वो कंप्रेसिव फोर्स कहलाता है। तो जिस मेंबर पर कंप्रेसिव फोर्स आ रहा होगा वो क्या कहलाएगा, केवल और केवल कंप्रेसिव फोर्स आ रहा है वो क्या कहलाएगा, कंप्रेसिव मेंबर कहलाएगा। अगर बात बिल्डिंग की की जाए तो बिल्डिंग में जो वर्टिकल मेंबर होते हैं, वर्टिकल मतलब ऊर्ध्वाधर, जिन पर क्या लगा हो, कंप्रेसिव फोर्स लगा हो, वो आपके कॉलम कहलाते हैं। वो आपके क्या कहलाते हैं, कॉलम कहलाते हैं। और यदि फ्रेम की और ट्रस की बात किया जाए तो फ्रेम और ट्रस में लगे हुए जो इंक्लाइंड मेंबर होते हैं और जिन पर क्या आ रहा हो रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में इक्वल कंप्रेसिव फोर्स लग रहा हो, वो स्ट्रट कहलाते हैं। तो कंप्रेसिव मेंबर में हम कॉलम और स्ट्रट के बारे में पढ़ते हैं। वही दो चीज एनालिसिस करना है, यानी कि कितना भार वहन कर सकता है डिजाइन में, इस भार के लिए कौन सा सेक्शन सूटेबल रहेगा। उसके बाद आपका आता है बीम। उसके बाद क्या आता है? बीम, डिजाइन ऑफ बीम। सीधा बीम का डिजाइन करेंगे। ईयरली स्कीम में यहां तक तो आपको सेमेस्टर ईयर दोनों स्कीम में पढ़ना है। ईयरली स्कीम में दो तीन टॉपिक एक्स्ट्रा है, जैसे कि आपके देखो ईयरली स्कीम में एक तो दे रखा रूफ ट्रस, रूफ ट्रस, और एक आपको दे रखा है रूफ ट्रस के अलावा क्या दे रखा है? प्लेट गर्डर दे रखा है क्या, और गैनेट्री गर्डर भी है क्या? यही है, इसके अलावा यही है जिसका आपको न्यूमेरिकल पार्ट नहीं, ये क्या है? थ्योरी पार्ट है। ये क्या है? थ्योरी पार्ट, यानी कि रूफ ट्रस क्या चीज होती है, इसके कौन-कौन से कंपोनेंट भाग क्या कौन-कौन से होते हैं, अवयव कौन-कौन से होते हैं, उनके बारे में बताना है। वैसे ही प्लेट गर्डर कितने प्रकार की होती है या इसके पूरा वर्णन करना है, थ्योरी चीज है। ये दोनों कैसे टॉपिक है? थ्योरी के। ये दोनों टॉपिक थ्योरी में कंसीडर होते हैं आपके ईयरली स्कीम में। और ये पूरा क्या है? न्यूमेरिकल पार्ट है, ये भी थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल दोनों पार्ट है, थ्योरी भी और न्यूमेरिकल भी। ये पार्ट हमें किसमें पढ़ना है? Design Of Steel Structures में यही पार्ट पढ़ना है, यही सिलेबस है। ये सारी चीजें हमें किसमें कवर करनी है? डिजाइन ऑफ स्टील के सिलेबस में ये सब कंप्लीट कवर करना है। क्लियर है? अब देखिएगा।